Hello guys, welcome back to my channel. Guys, मैं जब Close Friend Season 2 की स्टोरी आप लोगों से शेयर कर रही थी तो बहुत सारे लोगों ने सीजन 1 की स्टोरी को एक्सप्लेन करने के लिए रिक्वेस्ट की थी, इसीलिए मैं आज ये दो स्टोरीज आप लोगों से शेयर करूंगी जो हमें सीजन 2 में देखने को मिली थी। तो चलिए बिना बकबक किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में दिखाया जाता है Typhoon एनिवर्सरी की प्लानिंग कर रहा होता है और Pierce फोन पे बात कर रहा होता है और वो बहुत खुश होता है। फिर कॉल कट करने के बाद Typhoon पूछता है, गुड न्यूज़ है? Pierce कहता है, हाँ, जो ने कॉल किया था वो मुझे मार्क के लिए म्यूजिक बनाने दे रहा है। Typhoon एक्साइटेड होके कहता है, मार्क वो नया सिंगर? Pierce कहता है, हाँ, और Typhoon Pierce को हक कर लेता है। फिर Pierce को कॉन्फ्रेंस रूम में प्रेजेंटेशन देता हुआ दिखाया जाता है। एक लेडी कहती है, मार्क कहाँ है? तभी वहाँ पे मार्क आता है और Pierce के बारे में पूछता है, ये कौन है? वो लेडी कहती है, ये Pierce है, हमारा नया म्यूजिक प्रोड्यूसर। मार्क कहता है, क्या वो ये काम कर सकता है? Pierce कहता है, मैं मुश्किल कामों से नहीं डरता, लेकिन मुझे लो क्वालिटी आउटपुट से डर लगता है। मार्क कहता है, तुम काफी कुशल लगते हो, और वहाँ से चला जाता है। फिर Pierce और मार्क स्टूडियो में होते हैं। Pierce कहता है, चलो शुरू करते हैं मार्क, मुझे देखने दो कि तुम्हारी आवाज़ वोकल रेंज के मामले में कैसी है। मार्क उठ के चला जाता है। फिर वो अपना गिटार लेके आता है। फिर दोनों मिलके नई धुन को बना रहे होते हैं। इधर Typhoon Pierce को कॉल करता है, लेकिन Pierce काम में इतना इन्वॉल्व हो गया होता है कि उसे पता ही नहीं चलता कि Typhoon कॉल कर रहा है। फिर Typhoon सो जाता है। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग Pierce घर लौटता है तो देखता है Typhoon सोफे पे सो रहा होता है। वो Typhoon के सर पे किस करता है तो Typhoon जाग जाता है। Typhoon कहता है, तुम कहाँ थे? Pierce कहता है, मैं कल रात सो गया था तो मैंने स्टूडियो में ही रात गुजारी। Typhoon कहता है, क्या तुम बहुत ज्यादा मेहनत नहीं कर रहे हो? Pierce कहता है, मुझे ऐसा नहीं लगता। फिर पूछता है, क्या तुम्हारा आज क्लास नहीं है? तुम्हें अभी उठ जाना चाहिए। Typhoon उठ के Pierce की गोदी में सर रख के सो जाता है और कहता है, मैं कहीं नहीं जाना चाहता। Pierce Typhoon को किस करने जाता है, लेकिन रुक जाता है और कहता है, मुझे अभी नहा के फिर से काम पे जाना होगा। Typhoon कहता है, क्या तुम्हें फिर से काम पे जाना होगा? तुमने वहाँ पे पूरी रात बिताई है। Pierce कहता है, ये एक्चुअली फिनिश हो गया है, लेकिन मुझे लगता है कि ये अभी भी काफी अच्छा नहीं है, इसलिए मैं आज इसे पूरा करने की सोच रहा हूँ। फिर Typhoon से कहता है, बदमाशी मत करो, उठो, क्लास का टाइम हो गया है। Typhoon बेचारा नहाने चला जाता है। फिर से Pierce और मार्क काम कर रहे होते हैं। तभी Pierce को Typhoon का कॉल आता है। Pierce कहता है, तुम कहाँ जा रहे हो और किसके साथ? फिर कहता है, और तुम मुझे अब ये बोल रहे हो? ठीक है, ज्यादा ड्रिंक मत करना, मुझे तुम्हारे लिए चिंता होती है। फिर कॉल कट करने के बाद मार्क पूछता है, तुम्हारा बॉयफ्रेंड है? Pierce कहता है, मेरा भाई है।
फिर से दोनों काम करना स्टार्ट करते हैं। नेक्स्ट डे मॉर्निंग पियर्स घर में काम कर रहा होता है। तभी टाइफून बाहर से लौटता है और वो ड्रंक होता है। पियर्स कहता है, तुमने कहा था कि तुम ड्रिंक नहीं करोगे। टाइफून कहता है, मैंने थोड़ा सा किया। पियर्स कहता है, थोड़ा सा? तुम सुबह घर आ रहे हो। टाइफून पूछता है, क्या तुम मुझ पे गुस्सा हो? पियर्स कहता है, मैं नहीं हूँ, मैं सिर्फ चिंतित हूँ। टाइफून पूछता है, क्या इसके अलावा और कुछ नहीं? पियर्स कहता है, तुम्हारा मतलब क्या है? टाइफून कहता है, आजकल तुम्हारे लिए काम ही सब कुछ है, तुम मुझ पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते। अगर मुझे पता होता कि मैं इतना अकेला हो जाऊंगा तो मैं तुम्हारे साथ आके नहीं रहता। पियर्स कहता है, ये तुम्हें तब समझ आएगा जब तुम बड़े होगे और काम करोगे। टाइफून मुंह घुमा के सो जाता है और कहता है, नहीं मैं नहीं समझता और मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगा। मैं इतना काम नहीं करूँगा कि मैं अपने बॉयफ्रेंड को भूल जाऊं और उसे इंतजार करवाऊं। फिर पियर्स खड़ा हुआ होता है और टाइफून जाके पीछे से उसे हग करता है और सॉरी कहता है। पियर्स कहता है, ऐसा फिर से मत करना, मुझे चिंता होती है। फिर दोनों एक दूसरे को हग करते हैं। फिर पियर्स कहता है, तुमसे शराब की स्मेल आ रही है, जाके नहा लो। टाइफून नहाने चला जाता है। फिर से पियर्स और मार्क को स्टूडियो में काम करता हुआ दिखाया जाता है। मार्क कहता है, तुम वास्तव में काफी कुशल हो। फिर दिखाया जाता है टाइफून रेस्टोरेंट में बैठ के पियर्स का वेट कर रहा होता है। वो सोचता है तीन साल हो गया। इधर मार्क पियर्स से कहता है, मैं एक बात सोच रहा हूँ, ऐसा क्यों होना चाहिए कि ऐसा एक्ट करे कि हम अभी भी प्यार में हैं, इसलिए वे अब एक दूसरे से वास्तविकता में प्यार नहीं करते हैं। पियर्स कहता है, ये मेरे दिमाग में आया था, वो इंसान जिसने ये कहा वो उससे भीख मांगता है कि वो ऐसा ट्रीट करे कि वो अभी भी उससे प्यार करता है, लेकिन दूसरे के लिए चीजें बदल गई है। इधर टाइफून पियर्स के लिए वेट कर रहा होता है। फिर दिखाया जाता है बहुत रात हो गई है, लेकिन पियर्स रेस्टोरेंट में नहीं आया। टाइफून पियर्स को कॉल करता है तो पियर्स कहता है, मुझे काम पे जाना होगा, तुम जाके सो जाओ, मेरे लिए वेट मत करो, और कॉल कट कर देता है। फिर दिखाया जाता है पियर्स के ऑफिस में मीटिंग चल रहा होता है और वहाँ पे पियर्स की बनाई गई सॉन्ग को अप्रूवल मिल जाता है। मार्क पियर्स के लिए कहता है, ये इंसान क्रेडिट डिजर्व करता है। तभी एक लेडी पियर्स को ड्रिंक देती है पीने के लिए। पियर्स वो ले लेता है। तभी वहाँ पे टाइफून आता है। वो पियर्स के पास जाके कहता है, तुमने तो कहा था कि तुम्हें ड्रिंक करना पसंद नहीं है, क्या बड़े लोग काम पे ये करते हैं? फिर मार्क से कहता है, मैं आपका फैन हूँ।
और गुस्से से वहाँ से चला जाता है। मार्क पियर्स से पूछता है, क्या यही तुम्हारा भाई है जिसके बारे में तुमने कहा था? पियर्स हाँ कहता है और टाइफून के पीछे जाता है। फिर बाहर आके टाइफून से कहता है, फोन, मेरी बात सुनो, तुम मुझसे दूर क्यों जा रहे हो? टाइफून कहता है, क्या तुम्हें याद नहीं है कि आज हमारा एनिवर्सरी है? पियर्स सॉरी कहता है। टाइफून कहता है, जाने दो, वो अब इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। पियर्स कहता है, क्या तुम टीज करना बंद नहीं कर सकते? टाइफून कहता है, मैं टीस नहीं कर रहा हूँ, मैं सच बोल रहा हूँ, मैं सिर्फ एक बेवकूफ लड़का हूँ जो इसमें फंस गया है, मैं तुम्हारी तरह काम की दुनिया को समझ नहीं पा रहा हूँ। पियर्स कहता है, फोन, मैं तुम्हें ऐसा नहीं समझता, ऐसा मत सोचो, क्या हम अच्छे से बात कर सकते हैं? टाइफून कहता है, हमारा प्यार पहले जैसा नहीं रहा। पियर्स कहता है, अगर ये बात है तो शायद हमें एक दूसरे से थोड़े दिनों के लिए ब्रेक लेना चाहिए, शायद चीजें अच्छी बने। टाइफून कहता है, तुमने ये क्यों कहा, मैं तुमसे दूर नहीं होना चाहता। पियर्स कहता है, मैं भी नहीं होना चाहता, लेकिन मैं तुम्हें ऐसे नहीं देखना चाहता। टाइफून कहता है, तुम मुझे कुछ नहीं बताते हो, सिर्फ काम करते हो। पियर्स कहता है, फोन, ये काम है, मैं तुम्हें क्या बताऊं? टाइफून कहता है, क्या तुम जानते हो कि तुम चेंज हो गए हो? तुम बिल्कुल भी नहीं हंसते और अब तो मैं श्योर भी नहीं हूँ कि तुम मुझसे अभी भी प्यार करते हो या नहीं। पियर्स कहता है, मेरी बात सुनो फोन, मैं तुमसे अभी भी वैसे ही प्यार करता हूँ जैसा पहले करता था, समझे? मैं बिल्कुल भी नहीं बदला। टाइफून कहता है, तो फिर क्या तुम ऐसे एक्ट करोगे जैसे हम अभी भी प्यार में हैं? पियर्स टाइफून को हक कर लेता है। फिर टाइफून कुछ बोलने जाता है तो पियर्स उसका मुंह अपने स्टाइल में बंद कर देता है। वो टाइफून को किस करता है और दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और यहीं पे सीजन वन की इनकी स्टोरी एंड हो जाती है। एपिसोड की शुरुआत में दिखाया जाता है रे वीआर हेडसेट के द्वारा जेडाई से बात कर रहा होता है। जेडाई कहता है, मेरा नाम जेडाई है, तुम्हारा नाम क्या है? रे कहता है, मैं रे हूँ। जेडाई कहता है, तो फिर मैं तुम्हें मिस्टर रे कहता हूँ, ठीक है? रे कहता है, तुम मुझे कुछ भी बुला सकते हो। जेडाई कहता है, तो मिस्टर रे, क्या तुम आज टायर्ड हो? रे कहता है, मैं थक गया हूँ। जेडाई कहता है, तो फिर यहाँ आओ, हक करते हैं। और रे हक करने जाता है। फिर फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है। रे कोई कॉन्टेस्ट में जेडाई के बारे में सब सही आंसर देता है और जीत जाता है। वो बहुत खुश होता है और कहता है, मैं जेडाई आर्मी का नंबर वन फैन हूँ। फिर दिखाया जाता है कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने की वजह से उसे एक रिवार्ड मिलता है और वो वही वीआर हेडसेट होता है। फिर रे को उस कैफे में दिखाया जाता है जहाँ पे वो काम करता है। वो बैठ के बोर हो रहा होता है। तभी वहाँ पे जेडाई आता है। जेडाई को देख के रे उठ के खड़ा हो जाता है और पूछता है, आप क्या ऑर्डर करना चाहेंगे? जेडाई के साथ साथ रे भी बोल उठता है, हॉट अमेरिकानो डबल शॉट, क्योंकि उसे पता है कि जेडाई को क्या पसंद है। फिर रे कॉफी बना के जेडाई को सर्व करता है।
जेडाई कहता है, मैं बोलना भूल गया था, मुझे जाना होगा। रे कहता है, मैं इसे चेंज करके देता हूँ। फिर रे उसे पैक करके देता है और वो बहुत नर्वस होता है। फिर कहता है कि मैं एक जेडाई आर्मी हूँ, लेकिन जेडाई कुछ बिना बोले ही वहाँ से चला जाता है। फिर से रात को रे वीआर के द्वारा जेडाई से बात करता है। जेडाई पूछता है, कैसे हो मिस्टर रे? रे कहता है, आज मैं तुमसे वास्तविक जीवन में मिला, तुम बहुत क्यूट हो, लेकिन मैं बहुत दुखी हूँ, ये बहुत छोटा सा पल था, मैं तुम्हारे साथ और ज्यादा समय बिताना चाहता हूँ। जेडाई अपनी बाहें फैला देता है और कहता है, यहाँ आओ, हक करते हैं। रे कहता है, ठीक है, नकल मेरे लिए ठीक है, और रे वैसे ही सो जाता है। जेडाई कहता है, अगर तुम मुझसे कुछ चीज मांग सकते तो तुम क्या मांगते मिस्टर रे? रे कहता है, क्या तुम मेरे लिए असली बन सकते हो पी जेडाई? जेडाई उसके आंख से वीआर हेडसेट को हटा देता है और रे देखता है जेडाई उसके सामने है। रे पूछता है, तुम यहाँ कैसे आए? जेडाई कहता है, तुमने मुझे यहाँ आने के लिए कहा था। रे कहता है, तुम्हारे बोलने का मतलब है कि तुम वीआर हेडसेट से आए हो। ओ गॉड, ये क्या है? जेडाई उसके चिक को पिंच करके कहता है, तुम सपना नहीं देख रहे हो मिस्टर रे। रे कहता है, मैं तुम्हें विश्वास नहीं करता, क्या तुम यहाँ पे एक फैन प्रैंक शो के लिए हो? फिर कहता है, डोर अभी लॉक्ड है, तुम अंदर कैसे आए? जेडाई वीआर हेडसेट को दिखा के कहता है, इससे। फिर कहता है, मुझे डाउट करना बंद करो, मैं सच में यहाँ पे हूँ। मैं यहाँ पे हूँ क्योंकि तुमने मुझे आने के लिए कहा। अगर तुम्हें मुझ पे विश्वास नहीं है तो क्या तुम मुझे छूने की कोशिश करना चाहोगे? रे पूछता है, क्या टच करूँगा? जेडाई अपना हाथ बढ़ा देता है। रे उसके हाथ को टच करता है और उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। जेडाई उसके चिक पे हाथ रख के कहता है, क्या अब तुम्हें मुझ पे विश्वास है? फिर कहता है, क्योंकि मैं यहाँ पे पहले से ही हूँ, क्या तुम मेरे साथ और कुछ करना चाहते हो मिस्टर रे? रे कहता है, जब तुम मुझसे ये पूछते हो तो मैं बुरे चीजों को सोचना बंद नहीं कर पाता हूँ। जेडाई उसके पीछे जाके बैठता है और उसे हक कर लेता है और कहता है, क्या तुम्हें थोड़ा लेटना चाहिए? रे कहता है, कौन सो पाएगा? जेडाई कहता है, नहीं, तुम्हें रेस्ट लेना होगा, कल मैं तुम्हारे लिए कुछ पकाऊंगा। रे पूछता है, क्या ये पॉसिबल है? फिर रे सो जाता है और जेडाई भी उसे हक करके सो जाता है। फिर अगले दिन जेडाई रे के लिए खाना बना के उसे खिलाता है। रे जेडाई को खिलाने जाता है तो जेडाई उसके चीक पे किस कर देता है। फिर जेडाई और रे साथ में टाइम स्पेंड करते हैं। फिर दिखाया जाता है नेक्स्ट डे मॉर्निंग अलार्म की आवाज से रे की नींद टूटती है और वो देखता है जेडाई वहाँ पे नहीं है और वीआर हेडसेट की बैटरी भी डाउन हो गई है। रे सोचता है कि वीआर हेडसेट की बैटरी डेड होने की वजह से जेडाई भी चला गया। फिर रे कैफे में पहुंचता है और देखता है वहाँ पे जेडाई होता है और उसके साथ और एक पर्सन होता है। रे दोनों का ऑर्डर रेडी करके देता है और वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। जेडाई रे को कुछ भी नहीं कहता। रे सोचता है कल रात सिर्फ एक भ्रम था। रे फिर से घर जाके वीआर हेडसेट के द्वारा जेडाई को बुलाता है। जेडाई कहता है, आज मेरे मिस्टर रे को क्या हुआ, मुंह ऐसा क्यों है? रे कहता है, मैं जानता हूँ कि ये जेडाई सिर्फ एक भ्रम है, असली जेडाई बिल्कुल भी मेरी परवाह नहीं करता। जेडाई कहता है, किसने कहा ये? मुझे सिर्फ ये दिखावा करना पड़ता है। रे पूछता है, और तुम्हें ये क्यों करना होता है? जेडाई कहता है, क्योंकि ये हम दोनों का सीक्रेट है, अगर बाकी लोग इसके बारे में जानेंगे तो ये स्पेशल नहीं रहेगा। रे पूछता है, सच में? जेडाई कहता है, हाँ, थोड़ा सा मुस्कुराओ हनी प्लीज। रे कहता है, ऐसा मत करो पी जेडाई। जेडाई उसका हाथ पकड़ के कहता है, अगली बार अगर तुम मेरे असली रूप से फिर से मिलो तो तुम मुझे ग्रीट कर सकते हो, मैं डेफिनेटली तुम्हें पहचान लूंगा, मैं श्योर हूँ। रे शर्मा जाता है। जेडाई कहता है, मैंने तुम्हें आज मिस किया। फिर रे के पास जाता है और उसे किस करता है और ये सीन यहीं पे कट हो जाती है। फिर जेडाई कैफे में बैठा हुआ होता है। रे आके उसे कॉफी देता है और कहने जाता है, क्या आपको याद है? जेडाई कहता है, मैं तुम्हें बताना भूल गया था कि मैं यहाँ पे बैठ के पीना चाहता हूँ। रे कहता है, मैं चेंज करके देता हूँ, और वो कॉफी को ले लेता है। जेडाई उसका हाथ पकड़ के कहने जाता है कि इसकी जरूरत नहीं है। तभी रे के हाथ से कॉफी जेडाई के कपड़े पे गिर जाता है। रे साफ करने जाता है तो जेडाई थोड़ा रूडली कहता है, इसकी जरूरत नहीं है। रे अपसेट होके वहाँ से चला जाता है। फिर रे एक जगह पे बैठ के रो रहा होता है और कहता है, तुमने कहा था कि तुम मुझे पहचान लोगे, ये एक झूठ था। तभी जेडाई आके कहता है, इट्स ओके, मैं तुम पे गुस्सा नहीं हूँ। रे थोड़ा दूर जाके बैठता है। जेडाई कहता है, तुम रे हो, ट्रिविया कंपटीशन का विनर, और तुम्हें ये हेडसेट मिला था, है ना? रे हाँ कहता है। जेडाई पूछता है, क्या तुम्हें ये गिफ्ट पसंद आया? रे ना और हाँ दोनों कहता है। जेडाई कहता है, पसंद है या नहीं? रे कहता है, पसंद है, लेकिन ये बहुत ज्यादा वास्तविक है, वहाँ पे आपका असली रूप भी है, मैं कंफ्यूज्ड हूँ, क्या आप सच में भी है? जेडाई कहता है, जरूर, देखो कॉफी का दाग भी है। रे कहता है, आई एम सॉरी पे जेडाई। जेडाई कहता है, इट्स ओके, कोई बड़ी बात नहीं है, और अपना हाथ बढ़ा देता है। रे पूछता है, क्या? जेडाई कहता है, तुमसे मिलके खुशी हुई, तुम सच में अच्छा कॉफी बनाते हो, मुझे पसंद है। रे उसके साथ हैंडशेक करता है और कहता है, मैं या कॉफी? जेडाई कहता है, वेल दोनों ही। रे फिर से शर्मा जाता है और कहता है, मेरा दिल जोरों से धड़क रहा है। फिर जेडाई अपना फोरहेड रे के फोरहेड के साथ टच करता है और कहता है, कैसा है ये? वीआर से अच्छा है ना? रे हाँ कहता है। और ऐसे शुरू हुई थी जेडाई और रे की लव स्टोरी। और आगे की कहानी आपको Close Friend Season 2 में मिलेगा, जो मैंने ऑलरेडी एक्सप्लेन की हुई है, और अगर आपने वो अब तक नहीं देखा तो देख लीजिए। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।